Assalamu alaikum dear class 6 students. I am teacher Waqar Yasin from Government UPS Turkapora. प्यारे बच्चों, आज हम Geography का lesson Globe-Latitudes And Longitudes continue करेंगे और आज हमारा जो सब टॉपिक है वो है heat zones of the earth. The amount of solar radiation is not received equally on the surface of the earth. Some places receive a huge amount of radiation while other places receive less radiation. प्यारे बच्चों, आपको ये पता होगा कि हमारी ज़मीन जो है हर जगह एक जैसी नहीं है। मतलब ये कि जो हमारी ज़मीन है प्यारे बच्चों, इस पर कहीं पहाड़ हैं, कहीं पर टेबल लाइक लैंड जिन्हें हम प्लेट्यूज़ कहते हैं ये मौजूद हैं, कहीं पर बड़े समंदर मौजूद हैं, कहीं पर रेगिस्तान हैं, कहीं पर जंगलात मौजूद हैं। यानी हर ज़मीन का हर एक टुकड़ा जो है वो अलग-अलग तरीके से अल्लाह ताला ने बनाया है। इस वजह से देखा जाता है कि हमारी ज़मीन पर जो सोलर रेडिएशन है, यानी कि सूरज की जो रोशनी है, सूरज की जो किरणें हैं, वो इक्वली यानी हर जगह बराबर तरीके से नहीं पड़ पाती हैं। कहीं पर हम देखते हैं कि कहीं पर सूरज की रोशनी ज़्यादा पड़ती है और कहीं पर इसकी रोशनी जो है कम पहुंच पाती है ज़मीन पर। यानी कहीं पर बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट जो है रेडिएशन का, सन की रेडिएशन का वो पहुंचता है और किसी जगह पर कम ही रेडिएशन पहुंच पाती है। प्यारे बच्चों, इस आ, की बुनियाद पर यानी कि अमाउंट ऑफ रेडिएशन जो रिसीव करती है अर्थ, इसकी बुनियाद पर हमने अर्थ को आ, तीन हीट जोन्स में डिवाइड किया है। ये हम पढ़ेंगे अब। On the basis of amount of radiation received our earth has three heat zones. अब जिस जगह पर ज़्यादा गर्मी पड़ेगी वहाँ ज़्यादा गर्मी होगी और जहाँ पर कम रोशनी पड़ेगी, सूरज की किरणें ज़्यादा नहीं पड़ेंगी, वहाँ पर कम गर्मी होगी। यानी इस हिसाब से हम कह सकते हैं कि हमारी ज़मीन के कुछ ऐसे हिस्से हैं जहाँ गर्मी ज़्यादा रहती है, उनको हम हीट जोन्स कहते हैं और ऐसे तीन हीट जोन्स हमारी ज़मीन पर मौजूद हैं। पहला हीट जोन है प्यारे बच्चों torrid zone, second temperate zone and third is frigid zone. ठीक है प्यारे बच्चों, तो तीन हीट जोन्स हमारे यहाँ पर ज़मीन पर मौजूद हैं। एक है टॉरिड जोन, दूसरा है टेम्परेट जोन और तीसरा है फ्रिजिड जोन। ये आप याद रखेंगे कि हमारी ज़मीन पर रोशनी, सूरज की किरणें कहीं पर ज़्यादा पड़ती हैं, कहीं पर कम, इस वजह से कुछ हीट जोन्स हमारे ज़मीन पर बन जाते हैं। ये तीन हीट जोन्स हैं टोटल हमारी ज़मीन पर। एक को कहते हैं टॉरिड जोन, दूसरे को टेम्परेट जोन और तीसरा जो है वो है फ्रिजिड जोन। आगे बढ़ते हैं लॉन्गिट्यूड्स। इससे पहले हमने लैटिट्यूड्स पिछले वीडियो लेक्चर्स में पढ़ा है। अब लॉन्गिट्यूड्स पे हम आते हैं।
Longitudes are the vertical lines drawn in north south direction. पिछले वीडियो लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया था बच्चों लैटिट्यूड्स। लैटिट्यूड्स कौन सी लाइंस होती हैं? ये हॉरिजॉन्टल लाइंस होती हैं, यानी कि ऐसी जो ईस्ट से शुरू होती हैं और वेस्ट में ख़त्म होती हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, और अब हम पढ़ रहे हैं लॉन्गिट्यूड्स को, तो इसका उलट होता है लॉन्गिट्यूड। लॉन्गिट्यूड कैसी लाइंस होती हैं? ये नॉर्थ से शुरू होती हैं और साउथ में ख़त्म, यानी इस तरह होती हैं। ये नॉर्थ से शुरू होती हैं, नॉर्थ से स्टार्ट होंगी और साउथ में ये ख़त्म हो जाएंगी। ऐसी लाइंस को जो वर्टिकल हों, जो नॉर्थ से स्टार्ट हों और साउथ में ख़त्म हो, यानी खड़ी लाइन, स्ट्रेट लाइन है ना, आ, तो ऐसी लाइन को हम लॉन्गिट्यूड कहते हैं। ऐसी लाइंस को हम लॉन्गिट्यूड, लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड कहते हैं। ठीक है, ये नॉर्थ से शुरू होती हैं और आ, साउथ में ख़त्म होती हैं। आगे पढ़ते हैं, they are also called as meridians. इनको मेरिडियंस भी कहते हैं। किनको? ये जो लाइन आप देख रहे हो जो मैंने ड्रॉ की, नॉर्थ से शुरू होती है और साउथ में ख़त्म, इनको मेरिडियंस भी कहते हैं। लाइंस ऑफ लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड कह लीजिए या मेरिडियंस कह लीजिए, तो दोनों ही आ, का मतलब एक ही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। Unlike parallels of latitude, all meridians are of equal length. They are not circles but semicircles converging at the poles. Figure 2.2. तो प्यारे बच्चों, जो पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड हैं, जो हमने अभी मैंने आपको बताया था, जो ईस्ट से शुरू होती हैं और साउथ में, सॉरी वेस्ट में ख़त्म होती हैं, इनको पैरेलल्स भी कहते हैं और लाइंस ऑफ लैटिट्यूड भी कहते हैं। और जो लॉन्गिट्यूड हैं इनको हम लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड भी कहते हैं और मेरिडियंस भी कहते हैं। ठीक है, जैसे हमने पिछले वीडियो लेक्चर में देखा कि पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड जो है उनमें जो डिस्टेंस होती है, उनका जो लेंथ होता है वो बराबर नहीं होता है। They are of unequal length, उनकी लेंथ बराबर नहीं होती है। लेकिन जहाँ तक लॉन्गिट्यूड्स, लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड्स का ताल्लुक है, जहाँ तक लॉन्गिट्यूड्स का ताल्लुक है या मेरिडियंस का ताल्लुक है, they are of equal length, इनकी लेंथ एक जैसी होती है। चलिए हम फिगर 2.2 का जायज़ा लेते हैं। फिगर 2.2 में आप देख सकते हो बच्चों, ये है फिगर 2.2। यहाँ आप लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स को देख सकते हो। मैं इसको जूम कर लूँगा अभी, आप देख लेना। देखिए ये है लॉन्गिट्यूड्स और ये है दूसरी साइड से लैटिट्यूड्स। जो लाइंस ऐसी होती हैं इनको लाइंस ऑफ लैटिट्यूड कहते हैं। They are horizontal, but other lines which are drawn from north to south ऐसी होती हैं, ये होते हैं सेमी सर्कल्स, ये पूरा एक सर्कल नहीं बनाते हैं, जैसे ऐसे ये होती है ऐसे सेमी सर्कल, ठीक है प्यारे बच्चों, ये सेमी सर्कल्स होते हैं, इसको सेमी सर्कल कहते हैं, जो पूरा सर्कल ना हो, ठीक है, हाफ सर्कल का हाफ हो या उससे भी कम, उनको हम सेमी सर्कल कहते हैं। तो लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड जो है आप देख सकते हो प्यारे बच्चों, मैं आपको दिखा देता हूँ फिर से यहाँ पर, ये देखिए, ये एक लाइन देख लीजिए आप, हम्म, मैं इसको रब कर लेता हूँ। देखिए ये आप देख सकते हो लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड है, ये एक लाइन आप ड्रॉ कर लें, यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर लें तो हाफ सर्कल बन रहे हैं, है ना, सेमी सर्कल्स बन रहे हैं। ये जो है these are lines of longitude, these are lines of longitude. Lines of longitude जो होती हैं इनमें एक खासियत होती है कि इनकी लेंथ इक्वल होती है। ये सेमी सर्कल्स होते हैं ऐसे ऐसे, these are semi circles, ठीक है, ऐसे होते हैं ये या ऐसे होंगे, तो ये सेमी सर्कल्स होते हैं और लेंथ इनकी बराबर होती है। जहाँ तक लैटिट्यूड्स का ताल्लुक है जो ऐसे होते हैं, ये एक पूरा सर्कल बनाते हैं ऐसे ऐसे, पीछे से ऊपर से नीचे से पूरा सर्कल बनाएंगे, ठीक है। But the lines of latitude are not of equal length, they are of unequal length. जैसे हम देखेंगे यहाँ पर, मैं आपको साबित करके दिखा देता हूँ। ये देखिए जो लाइंस ऑफ लैटिट्यूड है, यहाँ पर लिखा हुआ है ना लैटिट्यूड, प्यारे बच्चों, देखिए मैं आपको बताता हूँ, बोलने का या कहने का जो मकसद है वो मैं आपको बता देता हूँ क्या है। वो ये है कि ये देखिए आप, इस तरह मैंने एक लाइन ऑफ लैटिट्यूड डाली यहाँ पर, ये पूरा सर्कल होता है पीछे से भी, यहाँ पर मैं आपको थ्री डायमेंशनल फिगर नहीं दिखा पाऊंगा। <clears throat> देखिए आप यहाँ पर आप देखिए, मैंने एक लाइन ड्रॉ की, ये लाइन ऑफ लैटिट्यूड है, क्या है, लाइन ऑफ लैटिट्यूड। अब मैं एक और लाइन ड्रॉ करूँगा, वो उस पर आप ध्यान देना, यहाँ पर आप देख लीजिए ये लाइन और इस लाइन में आप देखिए कितना फ़र्क है लेंथ में, इसमें लेंथ में आप फ़र्क देखिए, लेंथ में काफ़ी फ़र्क है। यहाँ पर देख लीजिए एक और लाइन ऑफ लैटिट्यूड मैंने ड्रॉ की, जिसे आप पैरेलल्स भी कहते हैं, ये मैंने ड्रॉ की। यहाँ पर आप देखिए कितनी लेंथ कम हो गई, यहाँ पर देख लीजिए फिर से बड़ी हो गई, यहाँ पर फिर से और बड़ी हो जाएगी, यहाँ पर और बड़ी हो जाएगी ये लाइन, लाइन ऑफ लैटिट्यूड। तो हर जगह जो इनकी लेंथ है वो बराबर नहीं होती है। जहाँ तक लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड्स का ताल्लुक है, लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड जिसे हम मेरिडियन, जिन्हें हम मेरिडियन भी कहते हैं, ये सेमी सर्कल्स होते हैं, but they are of equal length. Length equal होगी, बराबर बराबर लाइन बन रही है, आप देखिए लाइन बराबर बन रही है, है ना। तो यहाँ पर मैं आपको ये मैंने साबित कर दिया कि मैं बोलना क्या चाहता हूँ कि लाइंस ऑफ लॉन्गिट्यूड और लाइंस ऑफ लैटिट्यूड में लेंथ का फर्क रहता है। लैटिट्यूड जो होते हैं वो पूरे सर्कल्स होते हैं, सॉरी पूरे सर्कल्स होते हैं लैटिट्यूड्स, बट सेमी सर्कल्स होते हैं लॉन्गिट्यूड्स, ठीक है प्यारे बच्चों। तो ये आपको ध्यान में रखना है, याद रखना है ये, ठीक। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम आगे इसको कंटिन्यू करेंगे। अल्लाह हाफिज़।